आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे 2024 का पहला दिन है। और पहले दिन से ही अगर कहते हैं ना कुछ नियम हम बाँध दें कि आंधी आए, तूफ़ान आए, जो मर्ज़ी आए, मुझे ये चीज़ करनी है क्योंकि मेरे सर पे जिम्मेवारियाँ बहुत है और मैं वो जो दशा मेरी बिगड़ी है, जो मेरी दशा की उल्टी चाल चली है, वो चीज़ सोच कर अपने घर वालों का पेट नहीं भर सकता, अपने घर वालों का पेट नहीं भर सकती। तो अगर वाकई में कहते हैं ना, कानों को हाथ लगा दिए, हाथ खड़े हो गए कि करे तो करे क्या, तो जो जो चीज़ें आज आपको मैं बताने जा रही हूँ वो हंड्रेड परसेंट नहीं, टेन थाउज़ेंड परसेंट कर देगा बेड़ा पार, बदल जाएगी दशा की दिशा। पक्की बात है, जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी ज़िंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, मन ब्लास्टिंग ठा बन जाए, ज़बरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशे लोगों? सच्ची दिल से कह रही एक ना आपको, लेकिन एक और चीज आपको बोलती है, कई बार दशा आपके सपोर्ट पे बाबा नहीं होती। एक पॉजिटिव एक नेगेटिव दशा में अंतर क्या है? जो पॉजिटिव दशा में एक इंसान अगर एफर्ट नहीं भी करता ना, तो उसकी कहीं ना कहीं चीजें होती चली जाती हैं। और नेगेटिव दशा का मतलब ये नहीं होता कि कहते ना चीजें होंगी नहीं, लेकिन क्या है, अटेम्प्ट्स आपको ज्यादा ज्यादा कहीं ना कहीं करने पड़ जाएँगे। आप अपने बच्चों को जो बिठा कर इधर उधर जब उसका भविष्य पूछने लगते हो ना, आप मुझे खुद बताओ, खुद तो आप लोग भटके हुए लोग हो ही हो। कहते हैं ना, अपने बच्चों को काय को ऐसे सिखा रहे हो? कल को जो बच्चा अगर ये बचपन से ही सुना हुआ है कि उसके मंगल दोष है, उसके काल सर्प दोष है, उसकी साढ़े साती ढैया, कल को क्या बच्चा बोलेगा कि मैं बिजली का बिल इसलिए नहीं भर सकता क्योंकि मेरा मंगल दोष है, क्योंकि मेरी श्रापित पत्री है। बच्चों को ना स्पून फीडिंग जनानियाँ बनाओ मत, ऐसे लुल पुल मेरे को बोलने में शर्म नहीं है, मत बनाओ। खुद तो आप अब अगर कभी इंट्रोस्पेक्ट करके देखोगे ना, आपने अपनी आधी से ज्यादा जिंदगी निकाल दी इन चक्रों में। मैं ये नहीं कह रही, लेकिन आप दूसरे को, बच्चे को या कॉलेज का है या कॉलेज से बड़ा जॉब देख रहा है, उस बच्चे को आप बना क्या देते हो? उपाय ही थोड़ा हर चीज करेगा, आपके एफर्ट्स करेंगे। और सच्ची जब पढ़ाई के बारे में बात आती है, मैंने कमेंट में रिप्लाई भी बहुत बार किया हुआ है, उपाय मैं बता रही हूँ, लेकिन अपने मेहनत पे 90% डिपेंड करिए और 10% उपायों पे डिपेंड करिए। वो उपाय आपको एक पुश दे सकते हैं।
चलना at the end of the day आपने है। मैं आपको गाइड कर सकती हूँ, ये पीरियड ऐसा है, ये पीरियड ऐसा है, ये पीरियड ऐसा है, इतने दिन ऐसे, इतने दिन ऐसे, इतने दिन ऐसे, बस आपको एक से बढ़कर एक इलाज बता सकती हूँ, लेकिन आप अपने हथियार छोड़ के थोड़ा बैठ सकते हो या अपने आप अपने बच्चों को ये थोड़ा सिखा सकते हो। I feel so this thing, मतलब है बता रही हूँ, बहुत जबरदस्त बता रही हूँ, बहुत। लेकिन फिर जब ये चीजें करते हैं ना भाई साहब, तो जूते कसने पड़ते हैं, धक्के खाने पड़ते हैं। अगर कोई नहीं भी आपको बुला रहा ना, जाओ घर से बाहर निकल जाओ, घर से बाहर निकल जाओ, फोन करो, घर से बाहर निकल के करो, जिसको जो करना है घर से बाहर कहीं बैठ जाओ, कहीं कॉफी शॉप बैठ जाओ, लेकिन एक नियम, सुबह नहा धो के टप्पन टप निकल जाने का, तभी कुछ होएगा, तभी बात बनूगी। अब सबसे पहली चीज हम क्या करेंगे, बहुत जबरदस्त है यार, अगर मैरिज में भी कहीं ना कहीं मैरिज में दिक्कतें आ रही है, भाग्य साथ नहीं दे रहा, मेहनत कर रहे हो, मेहनत का फल नहीं मिल रहा, एक जबरदस्त सी चीज आपको बताऊं, संडे को छोड़ के नियमित तौर पे पीपल को जल देना शुरू कर दो। उसके साथ साथ एक सफेद सूती धागा जो होता है उसको हल्दी से रंग कर, हल्दी से रंग कर उसको लपेटा बांध दो पीपल के पेड़ पे। सात बार सात लपेटा बांधना, इतना बड़ा सूती धागा होना चाहिए। इस चीज का आप ध्यान देना, हल्दी लगाकर, और वहीं पर ही आसन बिछाकर सात बारी सिद्ध कुंज का स्तोत्र का आप पाठ करना शुरू कर दो। आप संडे को बस नहीं करना, आपकी कितनी बड़ी बड़ी दिक्कतें हैं, होएगा काम, होएगा। दूसरी चीज आपको बताती हूं, जब दो समय मिल रहे होते हैं, जब सूर्य चंद्र मिल रहे होते हैं, वो कौन सा प्रदोष काल है ना, प्रदोष काल का वक्त या सूर्य अस्त के 48 मिनट्स के भीतर भीतर, आप ये समझ के चलिए। एक आपको जबरदस्त सी चीज बताती हूं, एक आप घी का दीपक जला लो। घी का दीपक आपने जला लिया, अब आपने क्या करना है, आपने चार बाती, कलावे की बाती बना के, चार मुखी दीपक ही होना चाहिए, उसको जला दो। जला दिया। अब इसके बाद हाथ में तीन लौंग रखेंगे, खंडित नहीं होनी चाहिए, इस चीज का आप ध्यान देना। हाथ में तीन लौंग रखकर माँ को ध्यान करते करते ओम एंग रिंग क्लिंग चामुंडाई विच्छे, ओम एंग रिंग क्लिंग चामुंडाई विच्छे, ओम एंग रिंग क्लिंग चामुंडाई विच्छे, 108 बार जाप करना है। उसके बाद ये जो लौंग होएगी वो दीपक के अंदर डाल दो।
उसके बाद अगले दिन इसको उठा दो और इसको कहीं पर भी मिट्टी में गाड़ा हो या जल प्रवाह कर दो, वो भी चलेगा। सेम दीपक, सेम दिए कभी भी यूज़ नहीं किए जाते मिट्टी के। जो दूसरे दिए होते हैं उसको धोने का, अगर एक हवन कुंड यूज़ कर रहे हो, अगले दिन कोई पूछता है क्या ये धोना पड़ेगा रोज, कैसी आप झूठन में क्या खाना खाते हो? नहीं खाते हो ना, तो ये तो खुद होना चाहिए। कोई भी चीज करनी है, कोई बोलते नहाना पड़ेगा, अरे भाई अगर दो लोटा पाए आओगे तो क्या चला जाएगा, है कि नहीं? हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो हमारी जो वाइब्रेशंस है वो कितना एक्टिव होती है, सीधी बात है, तरोताजा होता है, और क्लीन होता है ऐसा। अब अगली चीज भी बताती, भाग्य का कारक, क्योंकि कल क्या है, कल मंडे है, भाग्य का कारक कौन है? चंद्रमा है। चंद्रमा ही हमको सब कुछ प्रदान करता है, रुपए, पैसा, प्रॉपर्टी के सुख, घर की सुख शांति, मन अच्छा रहता है। जो फैंस बनते हैं वो चंद्रमा की वजह से बनते हैं। अब अगर चंद्रमा कंजंक्ट है राहु के साथ या एस्पेक्टेड बाय शनि है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मेरा है ना, तो 24 घंटे घबराहट रहना, मेहनत मेहनत बहुत करना, रिजल्ट उतना नहीं मिलना, प्रॉपर्टी का सुख ना मिलना, मन मन कहते हैं ना लोगों, हम किस सबके लिए महसूस करते हैं, सबके लिए सोचते हैं, लेकिन जहाँ आपको जरूरत पड़ जाए, कोई आपका अगर हाल पूछने वाला नहीं, चंद्रमा आपको अगर ये सारा बरकतें अपनी बढ़ानी, आपको एक बहुत सुंदर चीज बताती, बहुत सुंदर चीज बताती। केले के पत्ते के ऊपर इसको रोज करना है, इसको रोज करो आप। चंद्रमा को देख देख के, देख देख के वह केले का पत्ता, दही बात जो होती है वो उसके ऊपर रखना है और वहाँ पर चंद्रमा के सामने बैठ के एकदम छत पे चले जाओ, कहीं पर भी चले जाओ, चंद्रमा को देखते देखते लक्ष्मी मंत्र का जाप करो। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालाय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालाय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। उसके बाद ये जो दही बात होगी उसको थोड़ा सा खा जाना है और इसको या तो अगर बांटना है, अगर कोई लेता है तो दे दो, नहीं तो फिर अगले दिन इसको ढक के रख दो, अगले दिन गाय को खिला देना। इसके अंतर्मन हीलिंग पे हम वास्तु के बारे में बात करने जा रहे हैं, अपने मिड पॉइंट ब्रह्म स्थान के बारे में बात करने जा रहे हैं। वो वीडियो जरूर आप देखना, क्योंकि जितने सारे जोन्स कहते हैं ना, हम लोग हमेशा बात करते हैं, लेकिन जहां से ऊर्जा निकलती है, जैसे विवस्वान हो गया, आर्यमा हो गया, मित्र हो गए, उनको तो कहीं ना कहीं हम छोड़ देते हैं। जो अगर मिड पॉइंट को ही अगर जागृत नहीं करोगे तो बाकी दिशाएं कैसे जागृत होंगी, सीधी बात है। ठीक है जी, एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है फेब वाले बैच के लिए, जनवरी वाले की अब कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है क्योंकि सीट्स ही नहीं है। तो जो इंटरेस्टेड है या कंसल्टेशन लेना चाहते हैं मेरे को व्हाट्सअप करना, मैं कॉल नहीं उठा पाती। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।